नमस्कार शिक्षार्थियों, मैं डॉक्टर सोमू सिंह, काशी हिंदू विश्वविद्यालय के शिक्षा संकाय में सहायक आचार्य के रूप में कार्यरत हूँ। मैं आपके सामने यह स्पष्ट करूँगा कि प्रारंभिक शिक्षकों की तैयारी किस प्रकार होती है या किस प्रकार होनी चाहिए। सर्वप्रथम यह स्पष्ट रूप से समझना आवश्यक है कि प्रारंभिक शिक्षा क्या है। प्रारंभिक शिक्षा की जो वर्तमान प्रचलित संरचना है टेन प्लस टू प्लस थ्री के अंतर्गत, इसमें दस वर्षीय सामान्य शिक्षा है और यह सामान्य शिक्षा जिसमें दस वर्ष रखा गया, शुरुआती एक से लेकर कक्षा के आठ स्तर तक की शिक्षा को प्रारंभिक शिक्षा कहा जाता है। इस आठ वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा में जो प्रथम पाँच वर्ष हैं उनको प्राथमिक स्तर और उसके बाद के जो तीन वर्ष हैं उनको उच्च प्राथमिक स्तर के अंतर्गत रखा जाता है और तीन के बाद दो जो वर्ष हैं वो हाई स्कूल स्तर की शिक्षा कहा जाता है। शिक्षा की संरचना के संबंध में सर्वप्रथम 1964 में कोठारी आयोग ने स्पष्ट किया कि 10 वर्ष की सामान्य शिक्षा होगी, जिसमें उन्होंने कहा कि एक से तीन वर्ष की पूर्व विद्यालय शिक्षा, चार या पाँच वर्ष की निम्न प्राथमिक शिक्षा, तीन वर्ष की उच्च प्राथमिक शिक्षा या दो या तीन वर्ष की निम्न माध्यमिक शिक्षा, दो या तीन वर्ष की उच्चतर माध्यमिक शिक्षा हो सकती है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 और उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में हुए संशोधन, इन्होंने भी टेन प्लस टू प्लस थ्री संरचना को स्वीकार किया और ये आज भी प्रचलित है। और ये शिक्षा व्यवस्था का जो प्रचलित स्वरूप है वो पाँच वर्ष का प्राथमिक स्तर, तीन वर्ष का उच्च प्राथमिक स्तर, दो वर्ष का हाई स्कूल आप सभी के संज्ञान में है। इसको एक और दृष्टिकोण से भी समझना आवश्यक है। भारतीय संविधान में जिन आयु वर्ग के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य रूप से शिक्षा देने का प्राविधान किया गया है, उन आयु वर्ग के बच्चों की शिक्षा ही वस्तुतः प्रारंभिक शिक्षा है। कक्षा एक से कक्षा आठ स्तर तक संचालित होने वाली शिक्षा प्रक्रिया ही प्रारंभिक शिक्षा है, जिसमें निम्न प्राथमिक शिक्षा सामान्यतः छः से ग्यारह वर्ष की आयु वर्ग के बच्चों के लिए होती है, जबकि उच्च प्राथमिक शिक्षा प्रायः ग्यारह से चौदह आयु वर्ग के बच्चों के लिए होती है। एक भ्रम और हमारे शिक्षार्थियों के मन में उत्पन्न हो सकता है, क्या पूर्व प्राथमिक शिक्षा औपचारिक शैक्षिक ढांचे का प्रथम स्तर है? इसको स्पष्ट करना चाहूँगा कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा कोई औपचारिक शिक्षा नहीं है, वरन प्राथमिक शिक्षा के लिए बच्चों की पूर्व तैयारी है।
अर्थात प्रारंभिक शिक्षा ही वह नींव है जिस पर संपूर्ण शिक्षा व्यवस्था का ढांचा खड़ा किया जाता है। अब यह स्पष्ट रूप से समझना आवश्यक है कि प्रारंभिक शिक्षक कौन है। इसका सामान्य सा उत्तर हो सकता है कि प्रारंभिक शिक्षा में शिक्षण कार्य से जुड़े व्यक्ति को प्रारंभिक शिक्षक कहा जाता है। अर्थात प्राथमिक विद्यालयों एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों में अध्यापन कर रहे व्यक्तियों को प्रारंभिक शिक्षक की श्रेणी में रखा जा सकता है। एक और तथ्य, एक और टर्म प्रचलन में आपने सुना होगा कि हम कहते हैं कि प्राथमिक शिक्षक, प्राइमरी टीचर, ये कॉमन टर्म आपने सुना होगा। किसी से आप पूछिए कि आप क्या करते हैं तो वह अपना परिचय के दौरान प्रारंभिक शिक्षक शब्द का इस्तेमाल बहुत कम ही देखने को मिलता है। प्राथमिक शिक्षक से तात्पर्य स्पष्ट रूप से कक्षा एक से लेकर कक्षा पाँच तक की शिक्षा में संलग्न शिक्षक से है। अब यह स्पष्ट रूप से समझना आवश्यक है कि प्रारंभिक शिक्षक बनने हेतु आवश्यक शैक्षिक अर्हता क्या है। प्रारंभिक शिक्षक हेतु राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के नेतृत्व में शिक्षा स्नातक यानी कि बीएड, प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा, डीएलएड, प्रारंभिक शिक्षा में स्नातक डिग्री, बीएलएड संचालित है। और इसके साथ साथ प्रारंभिक शिक्षक बनने के लिए उच्च प्राथमिक स्तर के लिए या प्राथमिक स्तर के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण करनी पड़ती है। एक तथ्य आपके सामने और रखना चाहूँगा कि प्रारंभिक अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम के विभिन्न नाम प्रचलित थे पहले 2014 से पूर्व, जैसे BTC, JBT, diploma in education. वर्ष 2014 में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने इन अलग अलग नामों के स्थान पर इस कार्यक्रम का नाम प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा कर दिया, अर्थात डी एल एड कर दिया है। कुछ राज्यों में बीएड डिग्री करने वाले विद्यार्थियों को शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण करने की अर्हता के साथ उच्च प्राथमिक विद्यालयों में नियुक्त किया जाता है। ये आपके सामने स्पष्ट रूप से अब चर्चा हो चुकी है कि प्रारंभिक शिक्षक बनने के लिए डीएलएड, बीएलएड या दो वर्षीय बीएड प्रशिक्षण कार्यक्रम करने की आवश्यकता होती है। अब इसका जो मूल बिंदु है हम उस पर आते हैं कि प्रारंभिक शिक्षक को शिक्षकों की तैयारी के महत्वपूर्ण तत्व कौन-कौन से हैं। इसके अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण तत्व अध्यापक शिक्षा पाठ्यक्रम, अर्थात पाठ्यक्रम में किन-किन वस्तुओं का समावेश, किस प्रकार की विषय वस्तु का समावेश किया जाए। तो सर्वप्रथम हम इसके सैद्धांतिक पक्ष पर चर्चा करें। सैद्धांतिक पक्ष के अंतर्गत शिक्षा के सामाजिक संदर्भ, शिक्षा के उद्देश्य एवं संप्रेषण के कौशलों का अध्ययन किया जाता है। शिक्षा की वर्तमान संरचना, भारतीय शिक्षा की ऐतिहासिक विकास यात्रा, शिक्षा व्यवस्था की वर्तमान शैक्षिक संरचना, भारतीय शिक्षा की विकासात्मक यात्रा, प्रारंभिक शिक्षा की समस्याएँ, चुनौतियाँ, अधिगमकर्ता का मनोविज्ञान एवं अधिगम की प्रक्रिया, बाल्यावस्था का अध्ययन, शिक्षण शास्त्रीय ज्ञान जिसके अंतर्गत शिक्षण विधियाँ, शिक्षण सहायक सामग्री का निर्माण इत्यादि तकनीकी ज्ञान प्रदान किया जाता है। 2014 में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने पाठ्यक्रम के अंतर्गत सूचना एवं प्रौद्योगिकी, जेंडर अध्ययन, योग शिक्षा एवं अशक्तता को महत्वपूर्ण स्थान दिए जाने की बात कही है। पाठ्यक्रम के क्रियात्मक पक्ष के अंतर्गत प्रशिक्षण के दौरान शिल्प, ललित कलाएँ, कार्यानुभव, सृजनात्मक नाटक एवं थिएटर, राष्ट्रीय सेवा एवं सामुदायिक सेवा कार्यक्रम और इस प्रकार के अन्य व्यावसायिक कौशलों और क्षमताओं के विकास संबंधी कार्यक्रम और गतिविधियों का संचालन भी किया जाता है, जिससे हमारे प्रशिक्षणार्थियों को यह अनुभव प्राप्त हो सके कि समाज की, समुदाय की समस्याएँ क्या हैं और उनका हल में एक शिक्षक किस प्रकार भूमिका अदा कर सकता है, व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त होता है। पाठ्यक्रम का तीसरा महत्वपूर्ण पहलू इंटर्नशिप है, जिसे हम शिक्षण अभ्यास के नाम से जानते हैं। एक निश्चित समयावधि के लिए हम विद्यार्थियों को या कहें प्रशिक्षणार्थियों को इंटर्न के रूप में, प्रशिक्षु के रूप में विद्यालय में रहना पड़ता है और समस्त विद्यालय ही अनुभव को प्राप्त करना पड़ता है। पहले जो शिक्षण अभ्यास प्रचलित था उसमें ज़्यादातर केंद्र में शिक्षण अभ्यास ही था और विद्यालय के अन्य अनुभव के एक शिक्षक गैर शैक्षणिक अनुभव किस तरह प्राप्त हो उसको कम स्थान था, इसलिए इंटर्नशिप का कॉन्सेप्ट इसमें लाया गया। प्रारंभिक शिक्षक की तैयारी की अवधि की अगर हम बात करें तो फेस टू फेस मोड में जो डीएलएड कार्यक्रम है वो दो वर्ष का है और बीएलएड कार्यक्रम चार वर्ष का है। बीएड कार्यक्रम की अवधि भी दो वर्ष की है और ओडीएल मोड में अर्थात मुक्त एवं दूरस्थ अधिगम प्रणाली के अंतर्गत इस समय अवधि को बढ़ाया जाता है। शिक्षक की तैयारी में प्रशिक्षण विधियाँ कौन-कौन सी इस्तेमाल की जाती हैं, यह भी एक महत्वपूर्ण विषय है। प्रारंभिक शिक्षकों के प्रशिक्षण के दौरान मुख्यतः व्याख्यान विधि, cooperative method learning method, collaborative learning method, परिचर्चा विधि या जिसे हम कहें डिस्कशन मेथड, प्रोजेक्ट विधि इत्यादि के माध्यम से शिक्षा प्रदान की जाती है। और इन सारी विधियों का केंद्र में रहता है कि हम प्रारंभिक शिक्षक के व्यक्तित्व का विकास सर्वांगीण रूप से करें। प्रारंभिक शिक्षक की तैयारी में सतत आंतरिक मूल्यांकन प्रक्रिया अपनाई जाती है, ग्रेडिंग की व्यवस्था है।
और सत्र परीक्षाएँ, इकाई परीक्षण, सेमेस्टर परीक्षा के प्रावधान द्वारा प्रारंभिक शिक्षकों का व्यापक मूल्यांकन किया जाता है। सबसे अंतिम जो तत्व है शिक्षक प्रशिक्षकों की भूमिका, जिसमें अगर हम आपके सामने यह रखें कि बिना शिक्षक प्रशिक्षक के प्रारंभिक शिक्षकों की तैयारी अधूरी रहेगी या जैसा हम अपेक्षा रखते हैं उस रूप में नहीं आ पाएगी। पहला महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि विषय ज्ञान प्रदान करने संबंधी भूमिका। जितनी भी हमने विषय वस्तु की चर्चा सैद्धांतिक पक्ष के अंतर्गत की, उस विषय का ज्ञान शिक्षक प्रशिक्षक को होना चाहिए और उस ज्ञान को विद्यार्थियों तक पहुँचाने की क्षमता भी होना चाहिए, वो तरीका भी उसे मालूम होना चाहिए। ये उसकी प्रमुख भूमिका है। शैक्षिक नीतियों का प्रभावी विश्लेषण करने की भूमिका भी उसकी महत्वपूर्ण है। वह अपने प्रारंभिक शिक्षकों की तैयारी के दौरान अपने प्रशिक्षुओं को यह सिखाए कि किस तरह शैक्षिक नीतियों का विश्लेषण किया जाए। शिक्षण अभ्यास को प्रभावशाली तरीके से पर्यवेक्षित करने की भूमिका। एक शिक्षक प्रशिक्षक प्रशिक्षण के दौरान इंटर्नशिप में शिक्षण कौशलों को अपने प्रारंभिक शिक्षण में विकसित करने के लिए प्रारंभिक शिक्षकों को उन कौशलों से लैस करने के लिए वह उनका प्रभावशाली तरीके से पर्यवेक्षण करता है। पर्यवेक्षण के बाद उनको फीडबैक देता है और निश्चित रूप से वह फीडबैक हमारे प्रारंभिक शिक्षकों के लिए काफ़ी काम का होता है। शिक्षक प्रशिक्षक की भूमिका पाठ्य सहगामी क्रियाओं को प्रभावशाली तरीके से आयोजित करने की भी है। उन्हें यह दिखाना होता है कि एक स्कूल में किस तरह आप पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आयोजन करें। यदि आप भविष्य में प्रारंभिक शिक्षक बनने वाले हैं और आपको यह दायित्व तो मिलता है कि आप कोई खेल कूद की प्रतियोगिता आयोजित करें या निबंध लेखन की प्रतियोगिता आयोजित करें तो किस प्रकार करेंगे। तो यह भूमिका भी शिक्षक प्रशिक्षक को निभानी पड़ती है कि प्रशिक्षण के दौरान वह उनको इस बात के लिए भी ट्रेनिंग दे। सूक्ष्म शिक्षण तकनीक को बेहतर तरीके से प्रयोग करने संबंधी भूमिका। हमारा जो शिक्षक प्रशिक्षक है, अपने भावी शिक्षकों में शिक्षण कौशलों को सिखाने के लिए सूक्ष्म शिक्षण तकनीकी का इस्तेमाल करता है। इसके द्वारा वह कौशलों की बारीकियों से उन्हें अवगत कराता है और उनका अभ्यास कराता है, जिससे कि वह शिक्षण कला में वह दक्ष होते हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा कि प्रारंभिक शिक्षक की जो तैयारी है, उसके लिए जो पाठ्यक्रम का निर्धारण है, जो पाठ्यक्रम का सैद्धांतिक पक्ष है, जो उसका क्रियात्मक पक्ष है और जो उसमें इंटर्नशिप का जो एस्पेक्ट है, ये सभी कितने महत्वपूर्ण हैं।
और इसके अलावा जिन शिक्षण विधियों के माध्यम से तैयारी की जाती है, मूल्यांकन का जो तरीका अपनाया जाता है, उन सब के पीछे एकमात्र जो उद्देश्य है कि हमें एक ऐसा प्रारंभिक शिक्षक चाहिए जो कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक, यानी कि आयु वर्ग छः से चौदह तक के बच्चों में वो निर्धारित ज्ञान, कौशल, योग्यताएँ, अभिवृत्तियाँ और मूल्यों का विकास कर सके, जिनकी चर्चा हमारे संविधान में की गई है। जो अपेक्षाएँ शिक्षा के अधिकार अधिनियम में प्रारंभिक शिक्षक से की गई हैं, तो हमारी तैयारी का जो संदर्भ ग्रंथ है वो भारतीय संविधान है। और भारतीय संविधान में या उसके बाद जो हमारा शिक्षा का अधिकार अधिनियम आया, उसमें एक प्रारंभिक शिक्षकों से जो अपेक्षाएँ रखी गई हैं, उनकी भूमिका के बारे में जो स्पष्ट रूप से लिखित किया गया है, उसके अनुरूप वो व्यवहार करे, वो कौशल, वो ज्ञान, वो योग्यताएँ उसमें विकसित करने की ज़िम्मेदारी ये प्रशिक्षण कार्यक्रम के दौरान संस्था की, शिक्षक प्रशिक्षकों की और पाठ्यक्रम निर्माताओं की होती है। और आपने देखा होगा जहाँ पर शैक्षिक प्रशासक अच्छे हैं, जहाँ हमारे शिक्षक प्रशिक्षक योग्य हैं और वो सक्रिय रूप से भूमिका अदा कर रहे हैं, वहाँ से प्रशिक्षण प्राप्त प्रारंभिक शिक्षक जब कहीं नियुक्त होते हैं तो उनकी कार्यशैली निश्चित रूप से प्रभावित करती है। आप सभी शिक्षार्थी भी प्रारंभिक शिक्षा से जुड़े हुए हैं, आप भी इस प्रशिक्षण के दौरान अनुभव कर रहे होंगे या अनुभव करेंगे कि प्रारंभिक शिक्षक की तैयारी में कौन-कौन से पहलू महत्वपूर्ण हैं, कौन-कौन से पहलू किस तरीके से आपको प्रभावित करेंगे। आप निश्चित रूप से इसकी पड़ताल अपने इस डीएलएड कार्यक्रम के प्रशिक्षण के दौरान करें। बहुत बहुत धन्यवाद।